हेलो दोस्तो स्वागत है दोस्तो आप सभी का अपने यूटूब चैनल में सो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप वाट्सेप की डिलीट चैट को बापस कैसे ला सकते हैं अगर आप पर वाट्सेप की कोई भी चैट दोकी से डिलीट हो गई चाहे वो आपका कोई SMS हो, आपकी कोई IDO हो, आपकी कोई वीडियो हो, आपका कोई फोटो हो, आपका कोई डॉकुमेंट हो जितना सारा सिस्टम भी आपकी वाट्सेप से डिलीट हो गया है अगर आप उसी बापिस लाना चाहती हूँ, बापिस रीकवर करना चाहती हूँ तो आज की सी वीडियो में आपको मैं दो step बताने वाला हूँ दोनों step से आप 100% अपनी delete chat को रीकवर करना चाहती है पहला step बताऊँगा उसमें आप बहुत पुरानी चैट को recover कर सकती है और मैं आपको दूसरा step बताऊँगा उसमें आप present की चैट को recover कर सकती है तो भाई मैं जो आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वो आपको like करके बताऊँगा तो please अगर मैं यतने confident के साथ आप से बोरा हूँ तो please आपको वीडियो को full watch करना है उसी के साथ में अगर आप वीडियो पर पहली वारा है तो please मेरे भाई वीडियो को भी like कर दीजिए चैनल को भी subscribe जरूर कर दीजिए एंड चली आप आपको बताते हैं कि आप किसी भी पुरानी डिलीट चैट को recover कैसे कर सकती हैं तो सबसे पहले तरीके में मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी बहुत पुरानी चैट डिलीट हो गई है बैकप का हिंदी अनुबाध है कि आप बलीट चैट को वापस कैसे बैकप कर सकते हैं वापस कैसे ला सकते हैं तो चैट बैकप पर आने के बाद आपको इस टाइब का option देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको कर देना है बैकप जो ब्लू कलर में देख सकते हैं np. जैसे आप यहांपर क्लिप करोगे तो आपको थोड़ा से यहांपर bisa करना है आपकी चेट हैं पर बेकप हो रही है तो आपको टैंसर में लनी आपकी सटार्टिंग से लेकर अन्ड तक जितनी वाली मसीन एंड फोटो तो मैंने डिलीट कर दिया था देख सकती हैं सारी चैट बापस आ गई अब चलिए अम मैं आपको बताता हूं कि आप डिलीट तुरंत की प्रिजन टाइम की डिलीट चैट को रीकवर कैसे कर सकती हैं तो पहले मैं आपको डिलीट करके बताऊंगा यह अंडो पर किया क्लिक देख सकते हैं रीकवर हो गया तो मैं आपको बताता हूं यह ट्रिक आपको कैसे करनी है तो जैसे आप किसी भी मैसेच को यहाँ पर डिलीट करते हैं तो यहाँ पर नीचे आपको देखना है अभी आपको एक ऑप्सन देखेगा अंडो का जहाँ पर आप present की delete chat को recover कर सकती हैं तो मैंने delete for me किया देख सकते हैं नीचे आगया delete for me के नीचे undo तो मैंने undo पर किया click देख सकते हैं मेरी chat बापस recover हो गई तो इसी टाइप से दोस्तों आप मेरे बताय हुए तरीके से अपनी chat को recover कर सकती है